सो हेलो गाइज, मैं आज के video में आप लोगों से बात करने वाला हूँ WhatsApp के new policy k baare mein। यहाँ पे WhatsApp अपना naya policy जारी किया है, इसके बारे में बात करेंगे। और ये जो न्यूज़ है काफ़ी ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है क्योंकि यहाँ पे इलोन मस्क भी इन्वॉल्व हो चुके हैं। तो पूरी कहानी क्या है मैं बताऊँगा इस video में। तो यहाँ पे new policy लॉन्च किया है WhatsApp। यहाँ पे WhatsApp के सेटिंग में जाएंगे और प्राइवेसी पॉलिसी के अंदर जाएंगे तो आपको यहाँ पे लिखा हुआ मिलेगा कि 2014 में फेसबुक को ज्वाइन किया था WhatsApp, और यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि फेसबुक फैमिली का एक हिस्सा है WhatsApp. लेकिन यहाँ पे जो है यहाँ पे प्राइवेसी को लेकर के काफ़ी ज़्यादा ये न्यूज़ में है। तो यहाँ पे जो आपका प्राइवेट मैसेज है और आपका फ़ोटो है और आपका अकाउंट इन्फॉर्मेशन है वो सब कुछ शेयर करेगा फेसबुक के साथ, और फेसबुक के साथ शेयर करेगा ही, लेकिन इनका और भी एप्लीकेशन है थर्ड पार्टी, उनके साथ भी शेयर करेगा WhatsApp अपना डाटा। तो WhatsApp के जितने भी यूजर हैं यहाँ पे फेसबुक खरीद लिया है WhatsApp को, तो फेसबुक और WhatsApp तो एक ही हो गए हैं। तो यहाँ पे शेयर करने से कोई दिक्कत नहीं है। बहुत लोग कह रहे हैं कि यार अपना जो WhatsApp अपना डाटा क्यों शेयर कर रहे हैं किसी और के साथ। तो यार यहाँ पे फेसबुक खरीद लिया है WhatsApp को, तो यहाँ पे फेसबुक ने पूरा कंट्रोल कर लिया WhatsApp को, उन्होंने खरीद लिया है तो पूरा तो कंट्रोल कर ही लेगा। फेसबुक के अंदर आ गया WhatsApp तो वो तो शेयर होगा ही एक दूसरे के साथ। लेकिन यहाँ पे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है जो इनका उनके साथ भी शेयर होगा। तो आप लोग के माइंड में एक चीज़ ये ना इन्फॉर्मेशन है कि यहाँ पे पब्लिक में शेयर नहीं हो रहा है, यहाँ पे आपस में शेयर कर रहे हैं डाटा, तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अपने व्यूअर को एक चीज़ बताऊं कि आप कभी भी अपना अकाउंट डिटेल, एटीएम डिटेल या एटीएम का जो भी इन्फॉर्मेशन होगा वो किसी अपने दोस्तों के साथ शेयर मत कीजिएगा, क्योंकि वहाँ से अगर लीक हो जाता है तो फिर आपका अकाउंट जो भी होगा, अकाउंट में बैलेंस अपने बैंक के अंदर, वो सब कुछ गायब हो सकता है। तो ये चीज़ आप शेयर मत कीजिएगा। तो यहाँ पे मेन मैटर क्या है कि यहाँ पे इलोन मस्क ट्वीट ट्वीट किए थे, जो दुनिया के सबसे अमीर आदमी है। उन्होंने कहा था कि मैं WhatsApp को यूज नहीं करता हूँ क्योंकि उसका सिक्योरिटी और जो प्राइवेसी है वो सिक्योर नहीं है, इसलिए WhatsApp को इलोन मस्क यूज नहीं करते हैं और इलोन मस्क यूज करते हैं सिग्नल ऐप को। उन्होंने कहा था कि मैं सिग्नल ऐप को यूज करता हूँ और मैं यहाँ पे WhatsApp प्ले स्टोर के अंदर जाएंगे, सिग्नल ऐप पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे 10 मिलियन लोगों ने डाउनलोड किया है सिग्नल ऐप को। और जब से लोग ने सुना है कि इलोन मस्क यूज करते हैं सिग्नल ऐप को, तो काफ़ी तेज़ी से इंडिया के अंदर ये सिग्नल ऐप डाउनलोड भी हो रहा है। और मैं सिग्नल ऐप को भी डाउनलोड किया था, इसके ऊपर अकाउंट बनाया था चेक करने के लिए क्या फीचर है। तो यहाँ पे एक चीज़ मुझे मिला और यहाँ पे लिखा हुआ भी है कि end to end encrypted like everything, हर चीज़ इनक्रिप्टेड हो जाता है। जो कोई भी आपका जो भी प्राइवेसी है यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इस एप्लीकेशन के अंदर सिक्योर है और रियली में बहुत ज़्यादा सिक्योर है। और इसके अंदर एक फीचर है कि आप किसी दोस्तों से कोई भी आपके कंटेक्ट लिस्ट में है और सिग्नल के ऊपर चैटिंग कर रहे हैं तो अगला जो बंदा है जिससे आप चैटिंग कर रहे हैं वो स्क्रीनशॉट नहीं ले सकता। यहाँ पे एक फीचर है जिसे आप इनेबल कर देते हैं तो स्क्रीनशॉट आप अलाउ नहीं करेगा, आपको लेने नहीं देगा सिग्नल ऐप स्क्रीनशॉट। जो भी आपके साथ बात हुआ है चैटिंग के अंदर वो स्क्रीनशॉट नहीं ले पाएगा बंदा। तो ये फीचर है, काफ़ी मुझे अच्छा लगा। और बस मुझे आपको इन्फॉर्मेशन देना था कि ये चीज़ें अभी चल रही है इंडिया के अंदर। यूट्यूब के ऊपर काफ़ी ज़्यादा वीडियो भी डला हुआ है इसके बारे में कि ये जो WhatsApp का नया policy है, ये चीज़ें हो रहा है, डाटा शेयरिंग हो रहा है, ये हो रहा है। तो यहाँ पे एक चीज़ बताऊँ कि पब्लिक में शेयर नहीं हो रहा है, आपस में शेयर कर रहे हैं तो उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपका पब्लिक में अगर लीक डाटा शेयर होता तो फिर तो WhatsApp कोई यूज ही नहीं करता। तो ये चीज़ें हैं। तो बताइएगा मेरा वीडियो आपको ये कैसा लगा और बस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। मेरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।